नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Chamatkari totke में। आटे में ये तीन चीज़ें डालकर बनाएं रोटी, माँ लक्ष्मी कर देगी धन की वर्षा और करेगी अखंड वास। जी हाँ दोस्तों, जीवन में पैसे की महत्ता किसी से भी छुपी हुई नहीं है। वर्तमान में अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए यही एकमात्र साधन बन चुका है। ऐसे में अपने व अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सभी लोग कड़ी मेहनत करते हैं ताकि खूब पैसा कमा सकें। लेकिन कोरोना वायरस के चलते ये साल पूरी तरह से बाधित रहा है और काम धंधे को छोड़कर लोग अपने घरों में बंद रहने को मजबूर हो गए, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति पूरी खराब हो गई। किसी की नौकरी चली गई तो किसी का काम बंद हो गया। ऐसे में अपने खर्चे भी पूरे नहीं हो रहे हैं। लेकिन वास्तु शास्त्र में ऐसे कई उपाय बताए गए हैं जिनको करने से आपकी समस्याएं धीरे-धीरे खत्म होने लगेगी। इसके लिए आपको केवल अपने घर पर रोटी के लिए प्रयोग में लाए जाने वाली चीज़ यानी कि आटे का इस्तेमाल करना होगा। जी हाँ, आटा केवल रोटियां बनाने के काम ही नहीं आता, बल्कि इसका इस्तेमाल अपनी चिंताओं से मुक्ति के लिए भी आप कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है ये उपाय जो आपको आटे के साथ करने हैं। लेकिन उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस के लिए। दोस्तों, गेहूं की आटे की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो गेहूं के आटे में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गुरुवार के दिन यदि गाय को आप खिलाते हैं तो ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा जो होती है वो दूर होती है, वहीं रुके हुए धन की प्राप्ति होती है। साथ ही अगर आपके घर पर पैसा नहीं टिक रहा है तो इस उपाय को करने से वो भी ठीक हो जाएगा। वहीं चक्की में कई लोग आटा पिसवाते हैं तो शनिवार का दिन बेहद उत्तम माना गया है इसके लिए। जब आप चक्की में आटा पिसवाने जाते हैं, गेहूं पिसवाने जाते हैं, तो उससे पहले आपको उसमें 100 ग्राम चना, 100 ग्राम तुलसी और 2 दाने केसर डाल दें और फिर शनिवार के दिन आटा पिसवाएं। ऐसा करने से घर के सभी सदस्य जो हैं, जिनको भी ये तंगी है, जो भी जूझ रहे हैं इससे, आर्थिक तंगी से, वो दूर होती है। वहीं दुर्भाग्य को दूर करने के लिए लाल किताब में आटे का ये उपाय करना आपकी किस्मत को भी बदल सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है, आटे में चीनी मिलाकर हर दिन चींटियों को खिलाना है। ऐसा करने से धन के साथ-साथ आपकी सभी समस्याएं धीरे-धीरे खत्म होती हैं और भाग्य का भी साथ मिलता है। साथ ही इससे शनि के साथ-साथ राहु केतु के अशुभ प्रभाव से भी मुक्ति मिलती है। नौकरी व व्यवसाय में प्रगति के लिए रविवार के दिन यदि गुड़ और आटे से बनी मीठी पूड़ियाँ आप गाय को खिला दें। ऐसा करने से नौकरी और व्यवसाय की समस्या तो खत्म होती है दोस्तों, साथ में सूर्य ग्रह के शुभ प्रभाव भी आपको प्राप्त होते हैं। वहीं शनिवार के ही दिन यदि काले कुत्ते को सरसों तेल से चुपड़ी हुई रोटी आप खिलाते हैं तो शनि से संबंधित समस्याएं खत्म होती है और कर्ज से भी मुक्ति मिलती है, साथ ही आपकी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। ये उपाय नज़र उतारने के लिए भी किया जाता है। इसके लिए आपको जिस पे भी आपके घर में नज़र लगी है उसके ऊपर से वो रोटी आपको सात बार वार लेनी है और काले कुत्ते को खिला दीजिए। ऐसा करने से उसकी नज़र उतर जाती है। वहीं शनिवार के ही दिन कागज़ के टुकड़े पर राम नाम लिखकर कागज़ के जो वो टुकड़े हैं आटे में मिलाकर गोलियां यदि छोटी-छोटी बना लें और मछलियों को खिला दें तो ऐसा करने से भी शनिदेव के अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिलेगी और साथ में प्रगति के रास्ते भी खुल जाते हैं। महिलाएं अक्सर किचन में अपने तरीके से काम करती हैं और बहुत सी चीज़ों को एक साथ करना पसंद करती हैं ताकि बाद में किसी चीज़ की कमी ना हो। क्योंकि जब हम वर्किंग वुमेन की बात कर रहे हैं तो सब्जियों को, आटे को पहले से ही सब कुछ रेडी करके वो रख लेती हैं ताकि वो काम पे सही समय से जा सकें और उनका समय भी बचे और एक ही काम बार-बार ना करना पड़े। ये काम अगर आप कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके जीवन में जो तरक्की है वो रुक गई है। अब इसका कारण क्या है? कारण आपके घर का आटा है। शास्त्र कहता है कि आटा उतना ही गूंथना चाहिए जितनी की आवश्यकता हो और पहले से ही गूंथ कर रखने से आपके स्वास्थ्य को भी नुकसान होता है। वैसे आप आधे घंटे पहले गूंथ सकती हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा समय तक गूंथा हुआ आटा नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेता है दोस्तों और इसके खतरे को भी बढ़ाता है। अगर आप अभी आटे को गूंथ के फ्रिज में रख देती हैं तो ये बहुत अशुभ माना जाता है। आप आवश्यकता के अनुसार ही आटा गूंथें और ज़्यादा अच्छा है कि आप वहीं पे उसी वक्त गूंथें और उसका इस्तेमाल करें। वैसे भी आप जब भी आटा गूंथ कर उस पर हमेशा मुट्ठी की थाप डाल दें या छाप डाल दें तो उंगलियों को मोड़कर छाप डालने से वो जो है पिंड के समान गोल नहीं रहता है, तो ये आटा निगेटिव एनर्जी को आने से बचाता है जब आप ऐसा करते हैं। लेकिन आटा एकदम से चिकना करके कभी भूल कर भी उसे रखना नहीं है आपको स्टोर करके। कहा जाता है कि गुथा हुआ आटा घर पर रखना और उसे दोबारा इस्तेमाल करना अशुभ होता है। तो ऐसे में घर का माहौल लड़ाई झगड़े वाला या फिर आटे की रोटी खाने से मानसिक टेंशन भी हो जाती है, साथ ही साथ शारीरिक स्वास्थ्य भी बिगड़ जाता है आपका। आटा गूंथते समय आपको उसमें क्या मिलाना चाहिए उसके भी नियम हैं। ये पानी से तो गूंथा जाता है लेकिन आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं। मतलब आप चाहे तो पूरा आटा भी दूध में गूंथ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दूध लेकर नहीं तो एक चम्मच भी आप इसमें डाल सकते हैं। ऐसा करने से आप उसे गैस पर या चूल्हे पर फुलाएंगी तो क्या होगा कि जो इसकी खुशबू उठेगी वो सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाती है आपके घर में और माँ लक्ष्मी को आकर्षित करती है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए और रोटी बनाते समय मन के विचार भी सकारात्मक रखिए, क्योंकि भोजन बनाने वाले व्यक्ति के विचारों का असर भी भोजन पर पड़ता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल Chamatkari totke से ऐसे ही जुड़े रहिए। धन्यवाद।